Hi friends, welcome to Target JSSC. तो बात करने वाले हम लोग झारखंड सीजीएल के बारे में। आप सभी जानते हैं कल ही ये फॉर्म आया है और इसमें काफ़ी बड़ा जो है नोटिफिकेशन है, लगभग बयालीस पेज का ये नोटिफिकेशन दिया गया है। तो सबका यहाँ पर ये प्रॉब्लम है, कोई ढंग से पढ़ना नहीं चाह रहे हैं। पूरा आप नोटिफिकेशन को रीड ज़रूर करें। और जहाँ तक बात रहा आपका झारखंड में फॉर्म भरने के समय आपका स्थानीय प्रमाण पत्र और जातीय प्रमाण पत्र, इन दोनों के लिए क्या तिथि तय की गई है, क्या तिथि के बाद से आपका जो है यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स होंगे, जो भी प्रमाण पत्र आप सबमिट करेंगे वो रद्द घोषित कर दिया जाएगा, अवैध घोषित कर दिया जाएगा, कौन सा मान्य होगा, इसी के बारे में हम आपको बताने वाले हैं। तो पूरा वीडियो देखिएगा और अंत तक देखिएगा, क्योंकि ये दोनों चीज़ अगर आप नहीं समझते हैं और किसी कारणवश अगर आप गलती कर देते हैं तो पहला बात आपका एग्ज़ाम का एक हज़ार फी गया, प्लस आपका तैयारी गया, प्लस आपका समय गया, और वैसे भी आप तनाव में जा सकते हैं। तो यहाँ पर जो है सारी चीज़ को आप समझ लीजिए पहले, उसके बाद फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा। तो यहाँ पर चलिए देखते हैं वीडियो क्या है इसके आगे। तो वीडियो अगर आपको पसंद आता हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो यहाँ पर देखिए स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र के बारे में क्या लिखा गया है। नौ नंबर आप पढ़ेंगे जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके, तो यही दिखेगा आपको। लिखा है सभी वर्ग के अभ्यर्थियों को कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग के पत्रांक नौ हज़ार छः सौ पचास दिनांक दो छः दो हज़ार सोलह द्वारा, है ना, कब से, दो छः दो हज़ार सोलह द्वारा निर्धारित प्रपत्र में अनुमंडल पदाधिकारी के स्तर से दिनांक दो छः दो हज़ार सोलह तथा इसके जो है पश्चात का, है ना, इसके बाद का, मतलब अगर आपके पास है, है ना, दो छः दो हज़ार सोलह के बाद का बना हुआ अगर स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र है तो वही मान्य होगा, है ना। और ये जो होगा आपका अनुमंडल पदाधिकारी, किसके द्वारा, अनुमंडल पदाधिकारी के द्वारा बना होना चाहिए, मतलब एसडीओ के द्वारा बना होना चाहिए। आगे देखिए इसके बारे में क्या लिखा गया है, ये सारे पॉइंट्स जो हैं यहाँ पर लिखे गए हैं, ये सारे आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ख, ग, घ, ग, च, तो ये सारी चीज़ आप पढ़ ले तभी आप अप्लाई करें। देखिए क्या लिखा गया है, उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस के, है ना, उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस के, मतलब आपका ये जो है जुलाई का महीना जो है आपका, तो के पूर्व अंचलाधिकारी के स्तर से, है ना, अंचल अधिकारी के स्तर से, मतलब क्या होगा, सर्कल ऑफिसर के स्तर से अगर आपका स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र है तो मान्य नहीं होगा। मतलब इसके पहले का अगर आप दे रहे हैं स्थानीय प्रमाण पत्र, वो भी आप अगर सीओ के द्वारा बना हुआ दे रहे हैं तो बिल्कुल मान्य नहीं होगा। देखिए यहाँ पर जो कि दिया गया है ग नंबर, दिनांक दो छः दो हज़ार सोलह के पूर्व किसी भी स्तर से मतलब किसी भी स्तर के कहने का मतलब ये है, चाहे वो एसडीओ का हो, सीओ का हो, डीसी का हो, किसी का भी हो, तो अगर उन लोगों से आपका स्थानीय प्रमाण पत्र बना है दो छः दो हज़ार सोलह के पहले का, तो वह भी मान्य नहीं होगा। ठीक है, आगे देखिए यहाँ पर जो घ नंबर दिया गया है, परिशिष्ट में अंकित प्रपत्र से भिन्न प्रपत्र में निर्गत स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र मान्य नहीं होगा, है ना। अंकित प्रपत्र से अगर आप जिस टाइम फॉर्म फिलअप करते हैं उस टाइम का अगर फॉर्म भरते समय अलग हो जाता है और जब आप सबमिट करते हैं तो अलग सबमिट करते हैं, जब वेरिफिकेशन होगा आपका डॉक्यूमेंट का उस टाइम आपसे लिया जाएगा, तो अगर किसी तरह का भी बदलाव होता है तो ये जो है आपका रद्द कर दिया जाएगा। यहाँ पर कैंडिडेचर जो होता है रद्द कर दिया जाता है अभ्यर्थी का। अंगा नंबर यहाँ पर देख सकते हैं, आवेदक आवेदन जो है समर्पित करने की अंतिम तिथि के पश्चात निर्गत स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र मान्य नहीं होगा, है ना। आवेदन समर्पित करने की अंतिम तिथि के पश्चात, है ना, अंतिम तिथि का कहने का अर्थ है यहाँ पर जब आप सबमिट कर देते हैं उसके पश्चात जो है अगर आप स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र देते हैं उसके आगे का, जैसे कि आप चार तारीख को किया और पाँच तारीख को बनवा करके देते हैं तो वो भी मान्य नहीं होगा। मतलब फॉर्म भरने से पहले का बना होना चाहिए आपका। यहाँ पर देखिए चार नंबर जो कि दिया गया आपका, पिता पति के आधार पर निर्गत स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र मान्य होंगे। पति के आधार पर निर्गत स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र एवं अन्य प्रमाण पत्रों में अभ्यर्थी का नाम भिन्न होने पर जो है यहाँ पर देखिए प्रमाण पत्रों की जांच के दौरान इस संबंध में शपथ पत्र समर्पित करना अनिवार्य होगा। तो अगर यहाँ पर देखिए कुछ चेंज होते हैं यहाँ पर, तो जांच के दौरान, है ना, जांच के दौरान जो है शपथ पत्र समर्पित करना पड़ेगा आपको। यहाँ पर देखिए आप बात करते हैं जाति प्रमाण पत्र के बारे में। क्या है जाति प्रमाण पत्र के बारे में, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो क्या है ये देख लेते हैं, इसमें क्या लिखा गया देख सकते हैं। यहाँ पर जो मेन यहाँ पर टॉपिक्स लिखे गए हैं, यहाँ पर देखिए घ नंबर से जो दिया गया है ना, घ नंबर से जो दिया गया है, इसको अगर आप पढ़ लेते तो बहुत अच्छा होगा आपके लिए। देखिए यह प्रमाण पत्र आवेदन देने की अंतिम तिथि तक अनिवार्य रूप से वैध होना चाहिए। मतलब जिस तिथि को आप आवेदन कर रहे हैं उसके अंतिम तिथि तक जो है अनिवार्य रूप से वैध होना चाहिए, किसी तरह से अवैध डॉक्यूमेंट नहीं दिया जाना चाहिए। दिनांक 25/2/2019 के पूर्व अंचलाधिकारी के स्तर से निर्गत अथवा परिशिष्ट में अंकित प्रपत्र से भिन्न प्रपत्र में अंचलाधिकारी के स्तर के निर्गत जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र एवं संपत्ति प्रमाण पत्र मान्य नहीं होगा। कब से? यहाँ पर देखिए पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस है ना, तो अगर इसके बाद का बना है आपका, है ना, इसके बाद का अगर बना है तो वो आपका सीओ का बना होना चाहिए। अगर पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस के बाद अगर आप बनाते हैं डॉक्यूमेंट अपना जातीय प्रमाण पत्र, तो वो आपका जो है सीओ का बना होना चाहिए। और अगर इसके पहले का है तो आपका जो है यहाँ पर एसडीओ है ना, या फिर डीसी के द्वारा बना होना चाहिए। यही चीज़ लिखा गया है आप लोगों के लिए, तो आप इसको नोट डाउन ज़रूर कर लें, दिमाग में बैठा लें फॉर्म को भरने से पहले। देखिए तो यही था आपके लिए अपडेट था, काफ़ी ज़रूरी अपडेट था। एक बार मैं फिर से रिवाइंड कर देता हूं ताकि आप लोग फिर से समझ जाएं क्या मैंने आपको कहा है। देखिए आपका रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट है जो कि स्थानीय कहते हैं जिसको, वो आपका जो है दो छः दो हज़ार सोलह के बाद का बना होना चाहिए। कब का? दो छः दो हज़ार सोलह के बाद का बना होना चाहिए, ठीक है। और अगर आपका सीओ से बनवाते हैं ना, तो जैसा कि मैंने आपको कहा, अगर आप सीओ से बनवाते हैं तो यहाँ पर देखे होंगे आप जो मैंने बताया आपका, है ना, सत्रह सात दो हज़ार उन्नीस के पूर्व अंचल अधिकारी के स्तर से निर्गत स्थानीय प्रमाण पत्र मान्य नहीं होगा, है ना। तो ये पॉइंट्स आप याद रखिएगा। और जो आपका यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट है, अगर आपका कास्ट सर्टिफिकेट पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस का पहले का है तो वो किसका बना होना चाहिए, एसडीओ का बना होना चाहिए या फिर डीसी का। अगर पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस के बाद का बना है आपका तो वो आपका सीओ का बना होना चाहिए। यही था आप लोगों का लिए अपडेट। तो वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और अपने दोस्तों को भी बता दें ताकि वे गलती ना करें। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।